अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ दिवाली स्पेशल पर बनने वाली imarti की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। चंद ही चीज़ों से हम इसे बनाकर तैयार करने वाले हैं। हर किसी के किचन में अवेलेबल होता है। इसे बनाने के लिए जो चीज़ें हमको चाहिए, बहुत ही मज़ेदार का क्रिस्पी imarti बनकर तैयार होगा। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। इसे आने वाले दिवाली पर ज़रूर ट्राई कीजिए या फिर आप इसे किसी भी ओकेज़न पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और जूसी बनकर तैयार होता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Imarti बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है उड़द की दाल, 1 कप मैंने यहाँ पर लिया है। अब मैं इसे पानी से साफ़ करके भिगो कर छोड़ दूँगी 3 से 4 घंटे के लिए। ज़्यादा टाइम के लिए भी हमें इसे भिगो कर नहीं रखना है, सिर्फ 3 से 4 घंटे के लिए हम इसे भिगो कर रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दाल अच्छी तरह से फूल चुका है। 4 घंटे के लिए मैंने इसे पानी में भिगो कर छोड़ दिया था। अब मैं इसे पानी से इस तरह से छान लूँगी। छलनी पर मैंने रख लिया है। अब हमें क्या करना है, इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट कर लेना है। सिर्फ 2 से 3 चम्मच के करीब पानी डालना है और इस तरह से बिल्कुल फाइन पेस्ट कर लेना है। तो अब हमें क्या करना है, इस दाल को अच्छी तरह से फेंटना है। बड़े से बोल पर मैं इसे डाल देती हूँ। सिंपल तरीका होता है, जैसे कि हम भल्ला बनाने के लिए मिक्सचर को फेंटते हैं अच्छी तरह से फ्लफी होने तक, बिल्कुल उसी तरह से हम इसे भी अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा Red food colour डाल देती हूँ, ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या फिर इसे स्किप कर सकते हैं। बाद में हम शुगर सिरप में भी कलर इस्तेमाल करने वाले हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मिक्सचर अच्छी तरह से फ्लफी हो चुका है। अब हमें इसे चेक कर लेना है। सिंपल से कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लें और इस तरह से मिक्सचर डाल दें। जैसे ही ऊपर तैरने लगेगा तो समझ लीजिए हमारा मिक्सचर बहुत ही फ्लफी बनकर तैयार है। अब हमारा imarti बिल्कुल क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। यहाँ पर मैंने पाइपिंग कोन ले लिया है। अब मैं यहाँ पर मिक्सचर ऐड कर देती हूँ इस तरह से। अगर आपके पास इस तरह से पाइपिंग कोन नहीं है, आप यहाँ पर दूध का पैकेट जो होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर तेल का पैकेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हलवाई भाइयों का अलग ही प्रोसेस रहता है। उसमें क्या है ना, उन लोग कपड़े का एक पोटला बनाते हैं जिस पर Jalebi का मिक्सचर या फिर imarti का इस तरह से मिक्सचर डालकर बनाते हैं। तो यहाँ पर हमें लेना है पाइपिंग बैग या फिर दूध का पैकेट या फिर तेल का पैकेट का भी इस्तेमाल करके इस तरह से हमें Jalebi का मिक्सचर डाल देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 कोन तैयार है Jalebi का, तो मैं इसे साइड कर लेती हूँ। अब हमें यहाँ पर शुगर सिरप बना लेना है। कढ़ाई पर मैं डाल दूँगी हाफ कप चीनी, इसी के साथ हाफ कप मैं यहाँ पर पानी भी ऐड कर दूँगी। अगर आपको लग रहा है यहाँ पर मैंने बहुत ही कम शुगर सिरप बनाया है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं आगे आप लोगों को बताने वाली हूँ। थोड़ा सा Red food colour और Saffron मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, स्टोव को ऑन कर लूँगी हाई फ्लेम पर।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास ऑलरेडी एक कप के करीब है शुगर सिरप। मैंने रिसेंटली अपलोड की है फेनी की रेसिपी, अगर आपने नहीं देखा है ज़रूर देखिए, बहुत ही क्रिस्पी फेनी बनकर तैयार हुआ था। तो उसका बचा हुआ शुगर सिरप मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। अगर आपको यहाँ पर डायरेक्ट शुगर सिरप बनाना है, अगर आपके पास नहीं है शुगर सिरप एक्स्ट्रा, तो यहाँ पर आप क्या करें, डेढ़ कप लेना है आपको चीनी और एक कप आपको लेना है पानी। उसके बाद आपका बिल्कुल एक तार वाला शुगर सिरप बना लेना है। अब मैं हाई फ्लेम पर इसे तब तक पकाऊंगी जब तक इस शुगर सिरप में एक तार बनने ना लगे। इस तरह से आपको चेक कर लेना है, हाथ में इस तरह से हल्का सा एक तार बनने लगे जब, अब हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है क्योंकि हमारा शुगर सिरप बिल्कुल बनकर तैयार है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। एक तार बनने लगेगा ना तभी आपको ऑफ कर लेना है स्टोव। imarti बनाने के लिए सबसे पहले हमें तेल को बहुत ही हल्का गर्म करना है, ज़्यादा गर्म तेल पर imarti नहीं बनेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से शेप दे देना है आपको imarti का। और क्या है ना, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी imarti के आसपास भी बबल नहीं आ रहा है। उसी से अंदाज़ा लगाइए तेल कितना गर्म है। बहुत ही कम हल्का गर्म जब रहेगा तेल तभी आपको imarti का शेप दे देना है। और कोन का जो है ना आपको कितना कट करना है उसके नीचे का, अगर आपको ज़्यादा पतला चाहिए तो आप थोड़ा सा छोटा काटें, अगर आपको मोटा imarti खाना पसंद है तो थोड़ा सा आपको बड़ा कट कर देना है। हाई फ्लेम पर हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। याद रखिए जब आप imarti बनाएं तेल पर, तेल बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए। जब आप imarti का शेप दे दें इसके अंदर, उसके बाद आपको फ्लेम हाई कर लेना है। हाई फ्लेम पर हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। यहाँ पर कोन को मैंने बहुत ही छोटा काटा था तो यहाँ पर हमारा imarti बहुत ही पतला बना है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मोटा कट कर लिया है। अब देखिए हमारा तेल बिल्कुल हल्का सा गर्म है। अब मैं यहाँ पर इस तरह से imarti शेप दे देती हूँ। अगर तेल ज़्यादा गर्म हो भी जाए imarti बनाते वक्त, आपको क्या करना है, बिल्कुल स्टोव ऑफ कर लेना है। सारा imarti बनने के बाद आपको क्या करना है, फ्लेम ऑन करना है। फिर उसे हाई फ्लेम पर उलट पुलट करते हुए क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। बहुत ही सिंपल टिप्स को फॉलो करना है और देखिए आपका imarti कितना क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए माशाल्लाह से हमारा imarti बिल्कुल बनकर तैयार है, बहुत ही क्रिस्पी बना है। अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल देती हूँ। फ़ौरन ही हमें इसे शुगर सिरप में डिप करना है। इसे हम छान कर अलग से नहीं रखेंगे, जैसे ही छानेंगे डायरेक्ट हम उसे शुगर सिरप में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर शुगर सिरप को मैंने स्टोव के लो फ्लेम पर रखा हुआ है, फिलहाल हल्का सा गर्म है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक एक करते हुए imarti और उलट पुलट कर लेंगे शुगर सिरप में कुछ ही सेकंड के लिए, मान लीजिए छः से सात सेकंड के लिए आपको इसी तरह से छोड़ देना है। उसके बाद आपको शुगर सिरप से imarti को बाहर निकाल देना है और फिर हमारा imarti बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। Imarti देखने में जितना खूबसूरत है, खाने में उतना ही मज़ेदार का है। आप इसे Jalebi भी बोल सकते हैं, गोल गोल घुमाया हुआ Jalebi भी आप इसे बोल सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। इसके आवाज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना करारा बनकर तैयार हुआ है। मैं इसे तोड़ के भी दिखाऊंगी, अंदर तक इसका शुगर सिरप जो है ना ऑब्जॉर्व कर लेता है। बहुत ही जूसी और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आने वाले दिवाली पर आप इसे अपने मेहमानों को बनाकर सर्व कीजिए, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा।
आप इसे किसी भी ओकेज़न पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। झटपट बनकर तैयार होता है और खाने में माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार का है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की क्रिस्पी imarti की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते हुए जाइए। अगर रेसिपी पसंद नहीं भी आई है तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।